हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी का जोरदार स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों पहले तो सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और जो मेरा ये वीडियो है दोस्तों, आज बहुत सारे सब्जेक्ट के लिए है। एक तो जो वीपीडीओ वीडियो का एग्जाम होना है, दू, दूसरा देखें तो एलटी और जो फॉरेस्टर के जो मेरे साथी हैं जो बहुत समय से मुझसे पूछते हैं कि इसका रिजल्ट कब आ रहा है। और उसके बाद आगे देखें तो लेक्चरर के जो साथी हैं, पहले तो उनका मैं कुछ डाउट है वो भी क्लियर करूंगा यहाँ पर। और दोस्तों इसके बाद जो अगला है कि जो मेरे सात सौ छियालीस पोस्ट वाले हैं, इकतीस अक्टूबर को जो ग्रुप सी के साथी हैं, उनका जो ऑब्जेक्शन है अभी क्योंकि आंसर की आ गई है तो उस पर जो ऑब्जेक्शन क्वेश्चन होंगे उस पर भी ये वीडियो है। ये खासकर जो लेक्चरर है क्योंकि उनका भी अभी आंसर की आने वाली है, और जो सात सौ छियालीस पोस्ट वाले हैं उनकी भी आंसर की आ चुकी है, तो ऑब्जेक्शन वो लोग लगाएंगे। तो मैं जो प्रत्यावेदन वाले क्वेश्चन होते हैं उन पर जो रूल होते हैं वो आपको बताऊंगा, आ, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि उसमें क्या होगा। तो ये पूरा वीडियो देखिएगा। वैसे ये सबके लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे कोई भी देख रहे हों, एलटी वाले हों या आपके वीपीडीओ वीडियो वाले हों या जो फॉरेस्टर वाले साथी हैं, रूल उन्हें भी पता होने चाहिए। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं फिर आज का वीडियो। दोस्तों मैं यहाँ पर सबसे पहले परेशान नहीं करूंगा एलटी और जो फॉरेस्टर के साथी हैं कि उनका सबसे लास्ट में बताऊं, ऐसे करके परेशान नहीं करूंगा। सबसे पहले मैं उनका बताता हूं कि जो उनका रिजल्ट का अभी चल रहा है कि कब तक उनका रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि वो लोग बहुत परेशान हैं बहुत समय से। तो उनका आपका देखिए जो रिजल्ट की बात है, जो एलटी की भी और दूसरा आपके फॉरेस्टर की, अभी मैं आपको बताऊं अभी कुछ समय इसमें ज़रूर लगेगा। एलटी का तो थोड़ा समय लग सकता है, आ, आप ये समझ के चलिए, क्योंकि इसकी 22 तारीख को जो इसकी सुनवाई की डेट रखी है उससे पहले रिजल्ट तो दोस्तों नहीं आ सकता जब तक कोर्ट में ये मामला चल रहा है। तो आ, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि उसके बाद ये रिजल्ट आ जाए। और अभी मैं आपको बताऊं, फॉरेस्टर की भी मैंने बात करी थी आयोग में और एलटी की बात करी थी। अभी कोई भी, क्योंकि मामला दोनों का फंसा हुआ है, तो अभी कोई भी कुछ इस पर बोलने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन हाँ, दिसंबर की एक्सपेक्टेशन है, जो अंदर बात करके पता चली कि दिसंबर में रिजल्ट हो सकता है। ये मैंने आपको अगस्त में भी बता दिया था एलटी का खासकर कि दिसंबर में रिजल्ट आ सकता है। तो दोस्तों जो मेरे फॉरेस्टर के साथी हैं, आप लोग खासकर 20 तारीख के बाद, ठीक है दोस्तों, 20 तारीख के बाद आप एक्सपेक्ट करें कि रिजल्ट आ सकता है 20 से 25 तारीख के बाद। उसके बाद मैं आपको जब भी मुझे इसकी फाइनल डेट पता लगेगी मैं आपके सबके सामने आऊंगा। अभी बिल्कुल जल्दी से रिजल्ट आने के चांसेस थोड़े कम है दोस्तों। और मैं आप लोगों को बताऊं, अभी जो मेरे सारे प्रयत्न होंगे ये मेरे एलटी और जो फॉरेस्टर के साथी हैं उनके लिए होंगे। आपका रिजल्ट कैसे जल्दी आए, चाहे इसके लिए आरटीआई लगानी पड़े, चाहे जो भी करना पड़े, आयोग में पता करना पड़े या फिर कोर्ट से, ठीक है दोस्तों। तो लेकिन मेरे प्रयत्न आप लोगों के लिए होंगे बिल्कुल, क्योंकि आप लोग बहुत पहले से परेशान हैं, तो आपका रिजल्ट जल्दी आए, मैं बिल्कुल आपके साथ हूं और बिल्कुल आप लोग टेंशन ना लें, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा कुछ नहीं है कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ, इसलिए नहीं बना रहा हूँ क्योंकि अभी रिजल्ट आने का कुछ ऐसा पक्का नहीं हुआ है दोस्तों। जैसे होगा तो खाली मैं आपको ऐसे परेशान नहीं करना चाहता हूँ, तो मैं ये सोच लीजिए मेरे प्रयत्न बिल्कुल आपके लिए होंगे, मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। अब बढ़ते हैं, अब बात करते हैं दोस्तों जो वीपीडीओ वीडीओ का जो एग्जाम होना है। तो आप लोगों को मैं बताऊं जो आठ सौ चौवन पोस्ट वाला ये कुछ एग्जाम है जो वीपीडीओ वीडीओ बहुत सारी इसमें ग्रेजुएशन लेवल की हैं, तो ये जो एग्जाम है ये दिसंबर में होने के इसके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं दोस्तों। नवंबर में एग्जाम नहीं होगा, ये दिसंबर में एग्जाम होगा। इसकी मैंने अच्छे से वहां बात करी, तो ये दिसंबर में एग्जाम होगा वीपीडीओ वीडीओ का, ठीक है। तो आप दिसंबर में मान के चलिए। फाइनल डेट क्या होगी जैसे ही, क्योंकि अभी तक तो आयोग के पास भी कुछ फाइनल नहीं है, लेकिन करीबन करीबन इसका बन रहा है कि पांच दिसंबर के बाद या पांच दिसंबर दस दिसंबर उसके बाद आप एक्सपेक्ट करके चलें, इतना आप सोच लें कि दिसंबर में वीपीडीओ वीडीओ का एग्जाम जरूर हो जाएगा जहां तक है। अब कोई बड़ी अड़चन आ गई तो वो तो कोई भी कुछ नहीं कर सकता उसमें, लेकिन दिसंबर में वीपीडीओ वीडीओ का एग्जाम हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब बढ़ते हैं हमारे लेक्चरर के जो साथी है उनके कुछ डाउट्स हैं तो उस पर बढ़ते हैं, उस पर बात करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमारे जो लेक्चरर के साथी हैं वो लोग, उनका एक डाउट चल रहा था, इसमें मनीष गिरी जी हैं शायद, और कुछ लोग और हैं उसमें, तारा जी भी हैं, तो कई लोग, बहुत सारे लोग मैं देख रहा था उनके कमेंट्स पढ़ रहा था, तो वो लोग ये परेशान हैं कि जो इसमें क्या लेक्चरर का जो मेंस है इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स का पैटर्न है या नहीं है, क्योंकि जो 45% जनरल का 40% ये अलग अलग सबके लिए एक पैटर्न रखा जाता है, और तो ये है या नहीं है, सारे उनमें मैं देख रहा हूँ कि लोग परेशान हैं। मैंने उनके कमेंट देखे कि क्या मेंस में ये पैटर्न है या ये प्री के लिए था, क्योंकि आपको बताऊं अमूमन ये प्री के लिए होता है। जहां भी आप देखते हैं ज़्यादातर एग्जाम्स में ये प्री के लिए रखा जाता है, क्योंकि प्री में इतना आपको लेके आओगे तो कम से कम इतना होना चाहिए, तब आप मेंस के लिए क्वालिफाई करोगे। ये हर जगह होता है, ठीक है दोस्तों। जैसे आप कुछ नहीं तो आप सी टेट you TET में भी देखते हैं। लेकिन आपको बताऊं यहाँ पे मैं आपका डाउट क्लियर करता हूँ, मेरी कल बहुत अच्छे से वहाँ पे जो बड़े अधिकारी हैं उनसे बात हुई, तो ये जो पैटर्न रखा गया है तो ये पैटर्न मेंस के लिए है, ठीक है दोस्तों। ये जो अभी आपने मेंस का एग्जाम दिया हुआ है इसमें आपको क्वालिफाइंग जो भी पैटर्न है, चाहे जनरल का 45 है, किसी का एससी वर्ग का 40 है, जितना भी है दोस्तों, ठीक है, तो ये मेंस के लिए है। इतने आपके सबसे कम मार्क्स होने चाहिए तभी आप इसमें मेंस में क्लियर कर पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि ये प्री के लिए था या मेंस के लिए, तो ये जो पैटर्न वाला है ये मेंस के लिए है, क्वालिफाइंग वाला पैटर्न। अब बढ़ते हैं दोस्तों उस बात पे कि जो रूल्स होते हैं प्रत्यावेदन के या ऑब्जेक्शन क्वेश्चन के, वो मेरे 746 पोस्ट के जो साथी हैं और साथ में लेक्चरर के साथी, क्योंकि 746 पोस्ट वालों के लिए ज़्यादा पहले है क्योंकि उनका तो अभी आंसर की आ गई है, तो आपका ये मैं डाउट यहाँ पर क्लियर करता हूँ दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों क्या होता है यहाँ पर कि जैसे कोई एग्जाम हो जाता है, आपने एग्जाम दे दिया, अब वो क्या हुआ था एग्जाम में कोई क्वेश्चन ही गलत है, उसने क्वेश्चन बिल्कुल गलत दे रखा है, ये क्या था कि क्वेश्चन देना था उसे ईरान का और तुरान का दे दिया, मतलब क्वेश्चन ही बिल्कुल गलत है भैया, गांधी जी की जगह में नाम ही अजीब सा लिख दिया उन्होंने कुछ और वो क्वेश्चन बन गया। तो वहां पर क्या होगा, आप वहां पे जानना चाहते हैं क्या होगा, तो वहां पे क्या होगा कि सब वो क्वेश्चन रॉन्ग माना जाएगा और सबको एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। वो प्रत्यावेदन जैसे आप लगाएंगे कि ये रॉन्ग है और अगर आयोग भी उसे सही मान लेता है तो वहां पर सबको एक नंबर मिलेगा, ठीक है। और सबसे पहले तो एक बात बताता हूं कि कुछ लोग तो इसमें भी कंफ्यूज हैं, इसमें लेक्चरर में भी और जो ग्रुप सी का एग्जाम हुआ है दोनों में वन बाई फोर्थ वाला फॉर्मूला है। आपका एक क्वेश्चन अगर आपने सही कर मतलब आपने एक क्वेश्चन गलत कर दिया तो पॉइंट टू फाइव मार्क्स कटेगा, वन बाई फोर वाला फॉर्मूला दोनों में लगेगा, समान है। मतलब आपने चार क्वेश्चन आपके आपने एक सही कर दिया या चार खराब हो गए तो बात वही हो जाएगी, पॉइंट टू फाइव कटेगा, ठीक है दोस्तों। तो पहला मैंने आपको बताया कि अगर क्वेश्चन ही गलत दिया है तो सबको एक ग्रेस मिल जाएगा। दूसरा पॉइंट देखते हैं, अगर मान लीजिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है, क्वेश्चन बिल्कुल सही है, लेकिन जो उसके पॉइंट्स रखे गए हैं ए बी सी डी, होना चाहिए था ए, ठीक है, होना चाहिए था राइट आंसर ए, लेकिन वहां पे उन्होंने मान लिया है, अब ये जो आंसर की आपकी आ चुकी है उसमें बी मान लिया है। तो अब क्या होगा, आप लोग ने जितने लोग ने बी लगाया था और कुछ लोग ने ए लगाया था, अभी जिन्होंने बी लगाया था आप लोगों ने फिर प्रत्यावेदन लगाया और मान लीजिए ऑब्जेक्शन लगा के वो ऑब्जेक्शन वहां मान भी लिया, आयोग ने उसे सही मान लिया। तो अब क्या होगा, जितने लोगों ने बी करा था उनका तो एक मार्क्स कट जाएगा, एक मार्क्स क्या कटेगा, एक तो वो मार्क्स तो उनका कट ही गया और पॉइंट टू फाइव और कट जाएगा क्योंकि वो एक उन्होंने रॉन्ग कर दिया, तो पॉइंट टू फाइव कट जाएगा और वन मार्क्स तो वो कटना ही है क्योंकि उनका रॉन्ग माना जाएगा। और जिन्होंने ए करा था उनका एक मार्क्स बढ़ जाएगा और उनको पॉइंट टू फाइव जो उनका कटा था वो भी माइनस, मतलब वो उनको मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब आप एक गलत करते हैं तो पॉइंट टू फाइव कटता है और एक आपका वैसे ही गलत हो गया तो आपको क्या होगा, एक मार्क्स आपका वो बढ़ जाएगा और पॉइंट टू फाइव जो आपका खराब हुआ था वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये दो पॉइंट हो गए, एक तो हो गया कि आपने क्वेश्चन ही गलत और दूसरा उन्होंने एक पॉइंट उसका गलत दे रखा है, चाहे कोई ए होना था तो बी दिया है, ठीक है दोस्तों। अब तीसरा पॉइंट आता है कि आयोग ने क्या कर रखा है, मान लीजिए कोई क्वेश्चन ऐसा आया था जिसके चारों के चारों ऑप्शन गलत थे, उसके क्या था, चारों के चारों ऑप्शन गलत थे, एक भी ऑप्शन जो था वो राइट नहीं था। तो उसमें क्या होगा दोस्तों, किसी ने ए लगाया था, किसी ने सी लगाया था, कुछ भी लगाया था, तो उसमें क्या होगा, उसमें सबको ग्रेस मिल जाएगा, उसमें सबको एक मार्क्स मिल जाएगा, सबका एक मार्क्स हो जाएगा। उसमें ऐसा कुछ नहीं होगा कि जिसने प्रत्यावेदन लगाया, क्योंकि उसके तो सारे ऑप्शन गलत थे, तो उसमें सबको एक मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब एक अगला पॉइंट आता है दोस्तों, मान लीजिए कोई क्वेश्चन है उसके दो आंसर राइट है, मान लीजिए बी भी राइट है और सी भी राइट है, लेकिन आयोग ने ऐसा कोई ऑप्शन तो दिया नहीं है कि इस दो बी और सी दोनों राइट। और वहां पे दोस्तों कई जगह पे तो ये देखा जाता है कि कौन उसके पास वाला, बिल्कुल जो क्लोज वाला राइट है उसको पहले राइट मानते हैं। मान लीजिए बी बहुत ज्यादा क्लोज है तो बी को राइट वहां पे माना जाएगा। लेकिन कुछ क्वेश्चन दोस्तों ऐसे होते हैं जिसमें दोनों ही बिल्कुल क्लोज हैं, दोनों ही राइट होने चाहिए। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जिसमें दोनों ही राइट होने चाहिए, तो वहां पे आयोग क्या करेगा, अगर ऐसा होता है तो सबको एक नंबर मिलेगा, चाहे वहां पर आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट करा हो या ना करा हो। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आयोग ये मानता है कि हो सकता है कि बच्चों ने इसलिए क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं करा क्योंकि उन्हें लगा होगा कि इसके तो दोनों आंसर राइट हैं, हम करेंगे तो हमारा और भी क्वेश्चन एक पॉइंट टू फाइव कट जाएगा, इसलिए। और ये दोस्तों जो और भी क्वेश्चन है, जैसे मान लीजिए मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि अगर सारे ही आंसर उसके गलत हों या क्वेश्चन ही गलत हों तो वहां पर भी वो क्या करता है कि सबको देता है, चाहे आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट, जहां पर मैंने बोला ना कि ग्रेस देता है, तो ग्रेस वो वहां पर देता है जहां पर सबको मिलता है ग्रेस। फिर आपने चाहे वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करा हो या ना करा हो, जहां पर पूरा ग्रेस मिल रहा है एक नंबर का। क्यों? क्योंकि वो ये मानता है कि आपने इसीलिए वो अटेम्प्ट नहीं करा होगा कि आपने यही सोच के कि भैया मैं अगर करूंगा तो मेरे को और भी घाटा हो जाएगा फायदा होने से, तो यहाँ पे वो भी अपनी ये समझ लगाते हैं, तो सबको एक नंबर ग्रेस मिलता है। अब एक लास्ट आता है कि मान लीजिए कोई क्वेश्चन ऐसा है कि उसके सारे आंसर राइट हैं और सारे आंसर राइट हैं, ये मिला जुला है इससे पहले वाले ऑप्शन से, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि उसके सारे ही आंसर बिल्कुल राइट हैं, तो वहां पर भी दोस्तों सबको एक नंबर मिलता है, चाहे आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट करा हो या ना करा हो, सबको एक नंबर ग्रेस वहां पर मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो अब ये वाली बातें हो गई। अभी हमारे जो इकतीस अक्टूबर के साथी है उनके यहाँ पर क्योंकि आंसर की आ चुकी है, आप यहाँ पर अपना जो भी अपनी बातें करनी है कि कौन सा क्वेश्चन गलत है, आपको जो भी लगता है आप यहाँ पर अपना ग्रुप बना के यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन है जिस पे प्रत्यावेदन लगाना चाहिए। और देखिए दोस्तों, बिल्कुल अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन गलत है तो आप ये मत सोचिए कि अगला आदमी प्रत्यावेदन लगाएगा, आप भी कोशिशें करिए। उसमें जो जो रूल होते हैं आपको पता ही है, और नहीं पता हो तो इसकी साइट में जाके पता चल जाते हैं, आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है दोस्तों कि एक तो आपको प्रूफ देना पड़ता है, पीडीएफ या जो भी प्रूफ उनको भेजना होता है, और आप बिल्कुल आप भी लगाइए, क्योंकि हो सकता है अगला आदमी भी यही सोच के बैठा हो कि यार कोई और लगाएगा।
तो
अगर कोई भी क्वेश्चन क्वेश्चन आपको गलत लगता है तो आप उसमें प्रत्यावेदन लगाइए, ऑब्जेक्शन लगाइए, और वो अगर बिल्कुल आप ठीक हैं तो वो मान्य होगा। और बाकी मैंने आपको रूल बता दिए हैं कि किसमें किसको मार्क्स मिलते हैं और किसको मार्क्स नहीं मिलते हैं, कौन से उसमें, ये आपका क्लियर हो गया होगा। बाकी मैंने सभी लोगों को अभी लेक्चर का भी जब आ जाएगा तो आप लोग भी अपना प्रतिवेदन लगाइएगा। ठीक है दोस्तों, और आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत बधाइयाँ दोस्तों, अच्छे से दिवाली मनाइएगा।
और सेफ रहें। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी क्वेरी हो आपको पता है मैं आंसर करता हूं। और हाँ, सबसे खास बात दोस्तों, अभी जो हमारा एक पोल चल रहा है आ, इसका इकतीस अक्टूबर ग्रुप सी वाला, उसमें आप लोगों ने अभी तक अगर भाग नहीं लिया है, जिन्होंने भी उसमें अगर अपने मार्क्स कमेंट नहीं करें, अपने मार्क्स कमेंट करें, क्योंकि वो पोल अभी जारी है। उसका करीबन एक हफ्ते बाद फिर उसकी फाइनल आंसर की जो है, फाइनल जो मेरिट है वो बनाई जाएगी। तो आप उसमें जितना भाग ले सकते हैं उसमें भाग लीजिए। जिन लोगों ने भी उसमें भाग अभी तक नहीं लिया है, जरूर उनको भी आप कहिए, चाहे उसका वीडियो का लिंक भेजिए कि एक बार अपने मार्क्स वहां पर आप कमेंट कर दें। ठीक है दोस्तों, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों, thank you.